हेलो गाइस, एक बार फिर से आपका स्वागत करना चाहूँगा मैं WsCube Tech के यूट्यूब चैनल पे और हमारी वीडियो एडिटिंग सीरीज़ पे। तो आज का हमारा वीडियो, जैसे कि आप लोग टाइटल पढ़ के समझ ही गए होंगे, है सीक्वेंसेस और टाइमलाइंस के बारे में। तो इस वीडियो के अंदर हम समझेंगे कि आखिर सीक्वेंसेस होते क्या और टाइमलाइंस होती क्या है। तो मैंने अपने यूज़र इंटरफेस वाले वीडियो में आप सभी को बताया था कि सीक्वेंस और टाइमलाइन किसी भी वीडियो एडिटिंग वर्कफ्लो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, सबसे ज़रूरी पार्ट होता है। तो आज इस वीडियो में हम समझेंगे कि क्या होते हैं सीक्वेंसेस और क्या होती है टाइमलाइंस और कैसे हम उन्हें यूज़ करते हैं हमारे वीडियो एडिटिंग के लिए। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा गाइज वो ये है कि आखिर एक सीक्वेंस होता क्या है, हम सीक्वेंस को डिफाइन कैसे करते हैं। तो sequence basically an arrangement of video and audio files है जिसके अंदर हमारे सारे edits, effects, positions, arrangements included होते हैं। तो अगर हम कोई भी वीडियो को एडिट करते हैं तो हमारे जितने भी एडिट्स, इफेक्ट्स, जो भी चीज़ें हम अप्लाई करते हैं उसके ऊपर, वो सारी की सारी चीज़ें हमारे सीक्वेंस के अंदर स्टोर्ड रहती हैं, हमारे सीक्वेंस में हम उसे अरेंज कर पाते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमने जैसे आप एक प्रोजेक्ट क्रिएट कर रखा है जिसका नाम है प्रोजेक्ट ज़ीरो थ्री। तो इस प्रोजेक्ट ज़ीरो थ्री के अंदर हम मल्टीपल सीक्वेंसेस क्रिएट कर सकते हैं और जो सीक्वेंस हमारा ओपन होता है उसका नाम हमें यहाँ पे दिख जाता है। जैसे कि ये स्टेयर नाम का सीक्वेंस है तो यहाँ पे हमें दिख रहा है और ये सीक्वेंस ओपन है तो इसका नाम हमें यहाँ पे विजिबल रहता है, यहाँ पे डिस्प्ले हो जाता है। नेक्स्ट चीज़ जो है गाइज, इसमें मैं जो बताना चाहूँगा कि हर सीक्वेंस की एक यूनिक और इंडिविजुअल टाइमलाइन होती है। जैसे कि आप यहाँ पे स्टेयर दिख रहे हैं तो यहाँ पे इसकी टाइमलाइन अवेलेबल है। तो ये टाइमलाइन इस सीक्वेंस के लिए यूनिक है और इसकी इंडिविजुअल टाइमलाइन है और हर सीक्वेंस की सिर्फ एक ही टाइमलाइन एग्जिस्ट करती है। तो आइए हम देख लेते हैं कि हम आखिर सीक्वेंसेस को क्रिएट कैसे करते हैं। तो अगर आप सीक्वेंस क्रिएट करना चाहते हैं तो इधर टॉप लेफ्ट कॉर्नर के फाइल मेन्यू में जाइए और यहाँ पे न्यू वाले बटन पे होवर करिए। तो जैसे ही आप न्यू वाले बटन पे होवर करेंगे यहाँ पे आपको ऑप्शंस दिख जाएंगे। आपको नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं, नया प्रोडक्शन क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन हमें क्रिएट करना है नया सीक्वेंस। तो यहाँ पे इसका शॉर्टकट भी आ रहा है, कंट्रोल प्लस एन को आप प्रेस करके नया सीक्वेंस क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा सीक्वेंस के ऊपर और यहाँ पे एक पॉपअप खुल जाता है। तो यहाँ पे मैं सीक्वेंस की सेटिंग्स वगैरह चेंज कर सकता हूँ। अगर मेरे को कस्टमाइज सेटिंग्स रखनी है अपने वीडियो के अकॉर्डिंग, मेरे ऑडियो की रेट क्या रहेगी, मेरे वीडियो की एफ पी एस क्या रहेगी, उसका टाइम बेस क्या रहेगा, एडिटिंग मोड क्या रहेगा उस वीडियो के लिए, उसका एस्पेक्ट रेशियो क्या रहेगा। तो यहाँ पे ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मैं यहाँ पे एडिट कर सकता हूँ अपनी सेटिंग्स के अकॉर्डिंग। या फिर अगर कोई मैं प्रीसेट यूज़ करना चाहता हूँ मेरे कैमरा के अकॉर्डिंगली, या जैसे कि मैंने कोई एरी का कैमरा यूज़ किया हो, एरी फ्लेक्स वगैरह यूज़ किया हो, एरी रॉ, एरी डिजिटल यूज़ किया हो, मैंने कोई कैनन का कैमरा यूज़ किया हो, D S L R use किया हो, उसका टेन एटी पी प्रीसेट मैं यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैं प्रीसेट भी यहाँ से चुन सकता हूँ।
मैं ट्रैक्स के नंबर सेलेक्ट कर सकता हूँ यहाँ पे कि मुझे वीडियो के कितने ट्रैक्स चाहिए, मुझे ऑडियो के कितने ट्रैक्स चाहिए। उनका पैन बैलेंस भी यहाँ से मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ, ट्रैक टाइप भी मैं ऐसे सेलेक्ट कर सकता हूँ कि अगर मैंने 5.1 ऑडियो रिकॉर्ड किया है, मोनो ऑडियो है या फिर स्टीरियो ऑडियो है, तो ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें मैं यहाँ सेलेक्ट कर सकता हूँ। मैं मेरे मास्टर ट्रैक की भी चीज़ें यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ और अगर मेरे वी आर वीडियो है तो मैं वी आर वीडियो की सेटिंग्स भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ। लेकिन अभी हम चलेंगे Sequence प्रीसेट्स वाले में और यहाँ से हम एक टेन एटी पी का Sequence सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा D S L R ten eighty P और ten eighty P twenty five frames per second. तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करूँगा तो मेरा नया Sequence क्रिएट हो जाएगा और इसका नाम है यहाँ पे Sequence 2। और साथ ही साथ आप देखेंगे Sequence 2 ओपन भी हो जाएगा। तो जो भी ओपन Sequence है उनके बीच में हम ऐसे स्विच कर सकते हैं उन पर क्लिक करके। जहाँ पे क्लिक करेंगे आप Sequence में स्विच कर लेंगे और यहाँ पे आप Sequence की सेटिंग्स एक्सेस कर सकते हैं, पैनल की सेटिंग्स एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको पैनल यहाँ पे क्लोज करना है, अनडॉक करना है तो वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। पैनल्स के बारे में डिटेल मैंने आपको यूज़र इंटरफेस वाले वीडियो में बताया था, तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो चेकआउट नहीं किया है तो मेरी तरफ से हाईली सजेस्टेड है गाइस, आप उस वीडियो को जाके चेकआउट करें। तो जैसे जैसे मैं Sequence चेंज करता हूँ, देखिए आप प्रोग्राम मॉनिटर में भी यहाँ पे चीज़ें चेंज होती हैं, क्योंकि हमारी Timeline में यहाँ पे कुछ अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पे सिर्फ हमें ब्लैक दिखाता है। तो नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको बता देता हूँ कि हम Sequence अगर हमने क्रिएट किया है और यहाँ पे अगर नहीं आ रहा है तो हम उसे ओपन कैसे कर सकते हैं। तो पहले इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, ये Sequence यहाँ पे चला गया। तो यहाँ पे अगर आप प्रोजेक्ट बिन के अंदर आते हैं तो यहाँ पे आपको ये आइकन्स दिख जाते हैं। तो ये बेसिकली Sequence का आइकन है। ये जैसे कि वीडियो और ऑडियो फाइल का आइकन है, ये सिर्फ ऑडियो फाइल का आइकन है, तो वैसे ही ये एक Sequence का आइकन है। तो इस Sequence वाली फाइल पे अगर मैं यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ तो ये Sequence मेरा देखो वापस ओपन हो जाता है। और अगर इस Sequence का नाम मुझे चेंज करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और मेरे पास एडिट टेक्स्ट की फील्ड आ जाएगी जहाँ पे मैं इसका नाम चेंज कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको नाम दे देता हूँ वर्टिकल और मैं जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा ये इसका नाम चेंज हो जाएगा। आप देखेंगे कि यहाँ पे भी नाम अपडेट हो गया और यहाँ पे भी नाम अपडेट हो गया है। तो अगर अब हमने सीख लिया है कि हम Sequence का नाम कैसे चेंज कर सकते हैं और हम साथ-साथ Sequence को अगर क्लोज्ड है तो Sequence को ओपन कैसे कर सकते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम इसके अंदर क्लिप्स कैसे लेके आते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे नाम इसका वर्टिकल रख रखा है और मेरे को सारी वर्टिकल क्लिप्स अपनी यहाँ पे चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, मैं वर्टिकल वाले फोल्डर में जाऊँगा या तो मैं इस फोल्डर को ही डायरेक्ट ड्रैग कर लूँगा तो मेरी सारी क्लिप्स यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। अब देखिए एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, अगर आपको कैमरा की सेटिंग्स नहीं पता है या फिर आपने गलत सेटिंग्स डायल कर दी है Sequence क्रिएट करते टाइम, तो यहाँ पे Premiere Pro हमें ऑप्शन देता है Sequence की सेटिंग्स चेंज करने का। तो अगर जैसे कि मैं वर्टिकल वीडियो इंपोर्ट कर रहा हूँ और मेरा Sequence यहाँ पे हॉरिजॉन्टल है, तो अगर मैं यहाँ पे चेंज करूँगा अपने Sequence की सेटिंग्स तो वो मेरे वीडियो के अकॉर्डिंग हो जाएगा। जिस तरह का मेरा वीडियो उस अकॉर्डिंगली मेरा Sequence काम करेगा। तो अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे मेरा Sequence यहाँ पे चेंज हो गया, मेरे वीडियो के अकॉर्डिंग मेरे Sequence ने अडेप्ट कर लिया।
तो यहाँ पे जैसे देखा आपने कि मैंने अंडू कर लिया वापस, और अगर मैं चेंज नहीं करना चाहूँ कि मेरे को यही एस्पेक्ट रेशियो रखना है क्योंकि मेरे फाइनल वीडियो का यही एस्पेक्ट रेशियो है, मेरे फाइनल Sequence को मैं ऐसा ही दिखाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे अगेन इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा और मैं कीप एग्जिस्टिंग सेटिंग्स पे क्लिक कर दूंगा। तो मेरी जो फाइल्स हैं वो Sequence के अकॉर्डिंगली अडेप्ट कर लेती है। तो अगर आप सेटिंग्स चेंज करेंगे तो आपका Sequence आपकी मीडिया फाइल्स के अकॉर्डिंगली अडेप्ट करेगा, और अगर आप कीप सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपकी मीडिया फाइल्स आपकी Sequence के अकॉर्डिंग अडेप्ट करेंगी। तो नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप Sequence के अंदर फाइल यहाँ से तो लेके ही आ गए, तो आपके पास एक और ऑप्शन एग्जिस्ट करता है Sequence के अंदर फाइल लाने का। जैसे कि मेरे सोर्स पैनल में ये फाइल ओपन है और मैं चाहता हूँ कि मैं इस फाइल का एक सेलेक्टेड पोर्शन लेके आऊँ, तो मैं यहाँ से इसको ट्रिम कर दूंगा और ये ट्रिम्ड फाइल को मैं यहाँ से ड्रैग करूँगा। देखिए एक हैंड का आइकन आ गया है, एक फिस्ट का आइकन आ गया है, और इसको मैं ड्रैग करके यहाँ पे ले आऊँगा तो मेरा फाइल यहाँ पे आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं जैसे कि मेरी फाइल यहाँ पे आ गई है। तो मैंने इसको सोर्स मॉनिटर में ही ट्रिम करके ड्रैग कर लिया, मेरी Timeline के अंदर मैं Sequence के अंदर लेके आ गया। तो अगली चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मल्टीपल सीक्वेंसेस, तो सीक्वेंसेस के साथ काम करने का एक राइट तरीका है। जैसे कि यहाँ पे मैंने एक वर्टिकल नाम का Sequence क्रिएट किया, तो बेसिकली मैं हॉरिजॉन्टल का भी एक Sequence क्रिएट कर दूंगा और साथ ही साथ मैं एक फाइनल Sequence क्रिएट कर दूंगा, जिसके कारण होगा क्या कि मैं वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल के अंदर क्लिप सेलेक्ट कर लूंगा और उनको फिर मैं एक फाइनल Sequence के अंदर लेके आ जाऊंगा, मेरी फाइनल सेटिंग्स के अंदर लेके आ जाऊंगा। आप अपना डिवीजन फ्रेम रेट्स के ऊपर, फ्रेम्स पर सेकंड के ऊपर भी कर सकते हैं। जैसे आपने स्लो मोशन वीडियो शूट किया हो या फिर फास्ट वीडियो शूट किया हो, टाइम लैप्स शूट किया हो, तो उसके अकॉर्डिंगली आप डिवाइड कर सकते हैं। आपने अगर मेरा ऑर्गेनाइजेशन मीडिया वाला अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को जाके ज़रूर चेकआउट करें, क्योंकि उसमें मैंने मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के बारे में काफ़ी डिटेल में बताया है। तो जो नेक्स्ट चीज़ है जिसके बारे में हम बात करेंगे इधर, वो है कॉपिंग फाइल बिटवीन सीक्वेंसेस। तो जैसे मैं स्टेयर के अंदर गया और यहाँ पे मेरी एक फ़ाइल है। अब मैं चाहता हूँ कि इस फाइल को या फिर इस इमेज को मैं लेके आऊँ मेरे वर्टिकल Sequence के अंदर। तो मैं यहाँ से इस फाइल को सेलेक्ट करूँगा और मैं इसे ड्रैग करूँगा और मैं यहाँ पे वर्टिकल पे लेके जाऊँगा। यहाँ पे वर्टिकल वाला टैब जैसे ही ओपन होगा, जैसे ही वर्टिकल वाला पैनल ओपन होगा, Sequence ओपन होगा, मैं उसे Timeline पे लाके यहाँ पे अपने माउस क्लिक को रिलीज़ कर दूंगा। तो ये फाइल हमारी आ गई यहाँ पे। तो अगर मैं इधर लेके जाऊँगा और मैं इस फाइल को यहाँ पे एक्सेस कर सकता हूँ। तो ये तरीका था कि हम मल्टीपल सीक्वेंसेस के अंदर फाइल्स को कैसे मूव कर सकते हैं। जाहिर सी बात है कि हम जो भी एडिट्स कर रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया हम मीडिया को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और फाइनल के ऊपर, तो हॉरिजॉन्टल के एडिट्स हमको फाइनल में लाने पड़े तो हम ऐसे ला सकते हैं। तो अब हमने बात कर ली सीक्वेंसेस की। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको सीक्वेंसेस का कंसेप्ट जो है वो अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो एक बार आप वीडियो को वापस देखें। काफ़ी बार ये चीज़ ओवरवेलमिंग हो सकती है आपके लिए, लेकिन चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
नेक्स्ट चीज़ जो हम बात करेंगे Sequence का नेक्स्ट पार्ट जो कि है Timeline. तो Timeline एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस, और इस video के अंदर जो Timeline वाला सेक्शन है इसको आप एकदम फुल कंसंट्रेशन के साथ देखिएगा। तो ये जो हमारा एरिया है इसे हम कहते हैं Timeline. हर Sequence की एक यूनिक Timeline होती है, जैसे कि मैंने बताया अगर मैं स्टेयर वाले Sequence के अंदर हूँ तो इसकी एक यूनिक Timeline है, और मैं वर्टिकल वाले Sequence के अंदर हूँ तो इसकी एक यूनिक Timeline है। इनकी एक अलग-अलग इंडिविजुअल टाइमलाइंस है। तो टाइमलाइंस मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे हमारे जो मेजर मेजर चीज़ें हैं Timeline के अंदर, जो मेन मेन चीज़ें हैं वो मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं। ये बेसिकली जो V one, V two, V three, A one, A two, A three, ये है हमारे ट्रैक्स। तो ट्रैक्स के अंदर हम मल्टीपल क्लिप्स अरेंज कर सकते हैं। जैसे कि इस फाइल को मैं ट्रैक 1, जो मेरा वीडियो 1 ट्रैक है, वी वन ट्रैक है, उससे वी टू ट्रैक पे मूव करना चाहूँ तो मैं यहाँ से ड्रैग करके मूव कर सकता हूँ। अब होता क्या है कि मैं चाहता हूँ कि मेरी इमेज है, इसके पीछे जो ब्लैक बैकग्राउंड है, अगर मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे चाहिए कि जो मेरा वीडियो है वो बैकग्राउंड रहे, तो इसके चलते हुए मैं यहाँ पे मल्टीपल ट्रैक्स क्रिएट कर सकता हूँ। ट्रैक्स बिल्कुल लेयर्स की तरह काम करती है अगर आपने फोटोशॉप को यूज़ किया हो। यहाँ पे मैं ट्रैक्स को रिसाइज भी कर सकता हूँ। अगर आप ये ग्रेश लाइन पे लेके जाएंगे अपने कर्सर को तो आपका कर्सर आइकन चेंज होगा और आप ट्रैक्स को फिर रिसाइज भी कर सकते हैं। तो इसको मैं वापस उस पोजीशन पे ले आता हूँ अभी। नेक्स्ट चीज़ जो है ये आइकन्स के बारे में हम समझेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास मेजर आइकन्स जो आ जाते हैं वो है लॉक का आइकन। अगर इस लॉक आइकन पे मैं क्लिक करता हूँ तो इस ट्रैक के अंदर जितनी भी फाइल्स हैं, जितनी भी मीडिया फाइल्स अवेलेबल है हमारी, उनको मैं सेलेक्ट नहीं कर सकता, उनके अंदर मैं कुछ एडिट नहीं कर सकता। और अगर मुझे इन्हें अनलॉक करना है तो मैं वापस इस आइकन पे क्लिक कर दूंगा और ये हो जाएंगी अनलॉक। नेक्स्ट चीज़ जो है गाइज वो है ये आई वाला आइकन। तो बेसिकली आई वाला आइकन क्या करता है, जैसे कि आप देख रहे हैं प्रोग्राम मॉनिटर में इधर हमें एक वीडियो और एक इमेज दिख रही है। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा ये उसे डिसेबल कर देगा। तो इस ट्रैक के अंदर जितनी भी फाइल्स होंगी हमारी वी टू ट्रैक के अंदर, वो सारी की सारी डिसेबल हो जाएंगी। सेम की सेम चीज़ हमें ऑडियो वाले सेक्शन में भी मिल जाती है, लॉक आइकन जैसे कि मैंने आपको बताया। और ये जो एम लिखा हुआ है बेसिकली आई वाले आइकन की तरह काम करता है, ये बस ऑडियो को म्यूट कर देता है। अब जैसे आप इन टूल्स पर होवर करेंगे तो आपको सजेशन भी देगा कि ये टूल करता क्या है आखिर। और ये एस वाला आइकन है तो ये है सोलो ट्रैक का आइकन। अगर मैं इस आइकन को एनेबल कर देता हूँ, सोलो ट्रैक को एनेबल कर देता हूँ, तो मेरे जितने भी ऑडियो जो हमारे ए वन ट्रैक में है सिर्फ वही प्ले होंगे, उसके अलावा कोई ट्रैक प्ले नहीं होगा। लास्ट वाला आइकन जो हमारा माइक वाला आइकन है, ये बेसिकली हमें वॉइस ओवर रिकॉर्ड करने देता है। तो अगर आप premiere Pro के अंदर कुछ रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप इस माइक वाले आइकन को यूज़ कर सकते हैं। अगली चीज़ जो आ जाती है हमारे ये वाले buttons, snap, link selection, marker और सेटिंग्स वाला बटन। तो यहाँ पे जो मैग्नेट वाला बटन है, जो मैग्नेट वाला आइकन है जिसे स्नैप आइकन कहते हैं, तो इसका शॉर्टकट आपको दिख रहा है यहाँ पे एस है। तो अगर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो अब मैं फाइल्स को अपनी यहाँ पे मूव कर रहा हूँ और मेरी फाइल्स यहाँ पे कहीं स्टॉप नहीं हो रही है, मेरी फाइल्स एकदम फ्रीली मूव हो रही है यहाँ पे।
जैसे कि मैं इस फाइल को इधर लेके आया और मैंने यहाँ पे रिलीज़ कर दिया। मैं चाहता था कि मैं इसे यहाँ पे लेके आऊँ, लेकिन मैं अपने वीडियो के अंदर इसे यहाँ पे लेके आया और रिलीज़ कर दिया। अब मुझे लग रहा है कि मेरे को वो वाला पोर्शन चाहिए और वो मेरा पोर्शन कट हो गया है, तो मैं यहाँ पे स्नैप को एनेबल कर सकता हूँ। तो स्नैप के केस में क्या होगा, एक बार मैं अंडू कर लेता हूँ। तो जब मैं स्नैप एनेबल कर रखा है और मैं किसी भी फाइल को ड्रैग करता हूँ, तो जैसे कि आप यहाँ देखेंगे एक छोटी सी ब्लैक लाइन यहाँ पे आ रही है, एक पतली सी ब्लैक लाइन यहाँ पे अपीयर होती है। तो जैसे ही मैं अपनी फाइल को इस क्लिप के पास लेके जाऊँगा, वो यहाँ पे स्नैप हो जाएगी, बिल्कुल एक मैग्नेट की तरह। और जैसे ही मैं अपना रिलीज़ करूँगा माउस को, वो यहाँ पे सेट हो जाएगी। तो स्नैप बेसिकली हमारी फाइल्स को अरेंज करने का एक ईजी और ऑर्गेनाइज्ड वे प्रोवाइड करता है, जिसके चलते हुए हम अपनी क्लिप्स को ओवरराइट ना कर दें। तो ये था स्नैप। नेक्स्ट हमारा आता है लिंक्ड सिलेक्शन। तो जैसे कि इस फाइल को मैंने यहाँ पे इंपोर्ट किया है, ये लिंक्ड है। अगर मैं इसका वीडियो मूव करता हूँ तो इसका ऑडियो भी मूव होता है। तो अगर मैं इसको डिसेबल कर दूंगा तो मैं इंडिविजुअल फाइल्स को सेलेक्ट कर पाऊंगा। अब जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया तो ये सिर्फ वीडियो फाइल सेलेक्ट हुई, ऑडियो फाइल हमारी सेलेक्ट नहीं हुई। इसको मैं मूव भी करूंगा तो सिर्फ वीडियो फाइल मूव करेगी, ऑडियो फाइल मूव नहीं करेगी। इसे मैं वापस एनेबल कर देता हूँ यहाँ से। नेक्स्ट जो है हमारा मार्कर टूल। तो आप इस टूल पे जब भी क्लिक करेंगे यहाँ पे एक नया मार्कर क्रिएट हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे जाके मार्कर क्रिएट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे भी मार्कर क्रिएट कर सकता हूँ। मार्कर्स बेसिकली आपको याद दिलाने के लिए बनाए गए हैं कि आपको कौन से एडिट्स कहाँ पे करने हैं, कौन-कौन से एरियाज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप उसके लिए मार्कर्स यूज़ कर सकते हैं। तो मार्कर्स के बाद अगली चीज़ जो यहाँ पे आ जाती है गाइस, इसे हम कहते हैं हमारा रेंच आइकन, जिसके अंदर हम अपनी Timeline की डिस्प्ले सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। तो जैसे अगर मैं यहाँ पे ऑडियो के जो वेव फॉर्म्स आ रहे हैं इन्हें अगर मैं नहीं देखना चाहूँ तो मैं यहाँ से इन्हें डिसेबल कर सकता हूँ और देखेंगे जैसे कि आप सारे वेव फॉर्म्स गायब हो गए। साथ ही साथ जो ये इफेक्ट्स का आइकन आ रहा है, जो मुझे इफेक्ट्स बताता है कि कौन से इफेक्ट्स एनेबल्ड हैं इस पर, इसे अगर मैं डिसेबल करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे क्लिक करके इफेक्ट्स बैजेस को हटा सकता हूँ। वीडियो के नेम अगर मैं डिसेबल करना चाहूँ तो मैं वीडियो के नेम्स भी ऐसे डिसेबल कर सकता हूँ। तो इसके अंदर हम अगर आपकी कोई सेटिंग आपको अवेलेबल नहीं दिख रही है, आपको मेरी तरह ऑडियो के वेव फॉर्म्स नहीं दिख रहे हैं, आपको एफएक्स वाले बैजेस नहीं दिख रहे हैं, तो वो सब चीज़ें आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं उन्हें। आप सारी चीज़ें एनेबल डिसेबल इस बटन के थ्रू कर सकते हैं यहाँ पे। तो नेक्स्ट चीज़ जो हमारी आ जाती है गाइस वो है यहाँ पे टाइम रूलर हमारी। तो इस एरिया को जहाँ पे मेरा माउस ओवर कर रहा है अभी, इसे हम कहते हैं टाइम रूलर। तो टाइम रूलर बिल्कुल एक रूलर की तरह काम करती है, हमें अलग-अलग मार्किंग्स इंडिकेट करती है और बताती है कि कौन से सेकंड्स कहाँ पे फॉल कर रहे हैं। जैसे कि फाइव सेकंड्स यहाँ पे आ रहा है, टेन सेकंड्स यहाँ पे आ रहा है, फिफ्टीन, ट्वेंटी एंड सो ऑन। तो इसे हम कहते हैं टाइम रूलर। नेक्स्ट चीज़ जो हमारी यहाँ पे आ जाती है गाइस, जो ये ब्लू लाइन आपको दिख रही है, जो मार्कर जैसा दिख रहा है, इसे हम कहते हैं प्ले हेड या फिर C T I. C T I older times में इसे कहा जाता था। सी टी आई का फुल फॉर्म है करंट टाइम इंडिकेटर, क्योंकि ये जो भी करंट पोजीशन और करंट फ्रेम है उसे इंडिकेट करता है। तो जैसे जैसे मैं प्ले हेड मूव करूँगा हमारा वीडियो प्रोग्रेस करेगा और वीडियो के अंदर चेंजेस आएंगे क्योंकि फ्रेम्स चेंज होंगे।
जैसे जैसे play head right side move होगा, राइट साइड के फ्रेम्स नज़र आएंगे, जैसे जैसे play head left side move होगा, लेफ्ट साइड के फ्रेम्स नज़र आएंगे। तो प्ले हेड के बाद जो नेक्स्ट चीज़ आ जाती है वो है हमारा प्ले हेड पोजीशन। तो हमें पोजीशन अगर टाइम फॉर्मेट में देखनी हो कि भाई कितने टाइम पे हमारा प्ले हेड रुका हुआ है, कितने टाइम पे हमारे पास ये फ्रेम आ रहा है, तो प्ले हेड की पोजीशन हम यहाँ से देख सकते हैं या फिर हमारे प्रोग्राम मॉनिटर के अंदर भी देख सकते हैं। तो प्ले हेड पोजीशन, जैसे कि आप नाम से समझ गए होंगे, प्ले हेड की पोजीशन की वो कौन से फ्रेम पे है वो इंडिकेट करता है, वो हमें बताता है। अगली चीज़ जो आ जाती है वो है हमारा जूम स्क्रॉल बार। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये तो हो गया नॉर्मल स्क्रॉल बार, लेकिन अगर हमें इस Timeline के अंदर जूम करना है, हमें कुछ माइनर एडिट्स करने हैं, तो हम इस बार पे जो दो छोटे सर्कल्स हमें नज़र आ रहे हैं उसे हम यूज़ कर सकते हैं जूम आउट करने के लिए और जूम इन करने के लिए। तो इसे हम कहते हैं हमारा जूम स्क्रॉल बार। तो यहाँ पे होती है हमारा Timeline वाला एरिया ख़त्म। और यहाँ पे एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मैं आपको देना चाहूँगा हमारे प्रोग्राम मॉनिटर से। तो प्रोग्राम मॉनिटर के अंदर इन सारे टूल्स के बारे में मैं आपको बाद में डिटेल में समझाने वाला हूँ गाइस, लेकिन अभी मैं इसका एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ। प्रोग्राम मॉनिटर के अंदर यहाँ से हम वीडियो को प्ले और पॉज कर सकते हैं, यहाँ से हम वीडियो का जूम लेवल चेंज कर सकते हैं। तो अभी जैसे ये फिट लेवल पे है, अगर मुझे कुछ डिटेल चेंजेस करने हैं इसके अंदर, मुझे कलर के अंदर कुछ चेंजेस करने हैं और मुझे फेस के ऊपर कुछ स्पेसिफिक चेंजेस करने हैं, तो मैं यहाँ से इसको जूम इन कर सकता हूँ। जैसे कि मैंने हंड्रेड परसेंट पे जूम इन कर लिया और यहाँ से मैं अपने फ्रेम को मूव कर सकता हूँ इन स्क्रॉल बार्स के थ्रू, जो कि हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली अवेलेबल है। अब मेरे लिए इसको एडिट करना बहुत ही आसान हो गया। अगली चीज़ जो आती है गाइज वो है ये ड्रॉप डाउन मेन्यू। तो ये प्लेबैक रेजोल्यूशन हमारा इंडिकेट करता है। जैसे कि ये वीडियो फुल प्लेबैक रेजोल्यूशन पे अभी प्ले हो रहा है, जिस क्वालिटी पे, जिस रेजोल्यूशन पे मैंने इस वीडियो को इंपोर्ट किया था उसी क्वालिटी पे ये प्ले हो रहा है। तो यहाँ से मैं इसकी क्वालिटी चेंज कर सकता हूँ। अगर मुझे हाफ रेजोल्यूशन पे या फिर वन फोर्थ रेजोल्यूशन पे प्ले करना है तो यहाँ से मैं वन बाई फोर सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर मैं प्ले करता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे गाइस कि इसकी क्वालिटी डिग्रेड हो गई यहाँ पे। एक बार मैं वापस चला देता हूँ, इसे मैं प्ले कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि इसकी क्वालिटी डाउन हो गई यहाँ पे। तो ये जो वन बाई फोर रेजोल्यूशन है ये ओरिजिनल रेजोल्यूशन का वन फोर्थ लेवल दिखाएगा। तो काफ़ी बार आप एट के वीडियोस, फोर के वीडियोस एडिट कर रहे होंगे, आपके पास इतनी रैम अवेलेबल नहीं होगी कि आप उन्हें फुल रेजोल्यूशन पे प्रीव्यू कर पाए। तो उस केस में ये टूल काफ़ी हैंडी रहता है, हमें कोई प्रॉक्सीज क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हम उनका प्लेबैक वन फोर्थ रेजोल्यूशन पे देख सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूले इस वीडियो पे और सब्सक्राइब करना ना भूले WsCube Tech के यूट्यूब चैनल को। WsCube Tech video editing series के साथ साथ वेब डेवलपमेंट सीरीज़ और Digital Marketing सीरीज़ पे भी वीडियोस अपलोड कर रहा है। तो अगर आपका उन फील्ड्स में इंटरेस्ट है तो आज ही सब्सक्राइब करें WsCube Tech के यूट्यूब चैनल को और उस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो गाइस इस वीडियो के लिए इतना ही। See you in the next one.